जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Dharm gyan ka marg में। आज हम बात करेंगे महाशिवरात्रि 2024 में कब है, व्रत की विधि, पूजा पारण का शुभ मुहूर्त, अखंड सौभाग्य और हर मनोकामना पूर्ति के लिए सभी महिलाएं जरूर करें यह उपाय। क्या उपाय करना चाहिए आपको जिससे कि आपकी हर इच्छा, हर मनोकामना पूर्ण हो महाशिवरात्रि के दिन। सभी महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल फाल्गुन मास में कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को महाशिवरात्रि का पर्व मनाया जाता है। मान्यता है कि इस दिन शिव जी और माता पार्वती का विवाह हुआ था, इसलिए यह पर्व हर साल शिव भक्तों द्वारा धूमधाम से मनाया जाता है। महाशिवरात्रि के दिन शिव जी के भक्त श्रद्धा और विश्वास के साथ व्रत रखते हैं और विधि विधान से शिव गौरी की पूजा करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि महाशिवरात्रि के दिन भगवान भोलेनाथ पृथ्वी पर मौजूद सभी शिवलिंग में विराजमान होते हैं, इसलिए महाशिवरात्रि के दिन की गई शिव जी की उपासना से कई गुना अधिक फल प्राप्त होता है। ऐसे में चलिए जानते हैं कि साल 2024 में महाशिवरात्रि की सही तिथि, शुभ मुहूर्त एवं पूजा विधि के बारे में सभी महत्वपूर्ण बातें आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए अगर अभी तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय भोलेनाथ जरूर लिखिएगा इनकी कृपा पाने के लिए। दोस्तों, पंचांग के अनुसार फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि की शुरुआत 8 मार्च को संध्या काल नौ बजकर सत्तावन मिनट पर होगी। इसका समाप्ति अगले दिन 9 मार्च संध्या काल छः बजकर सत्रह मिनट पर होगा। शिव जी की पूजा प्रदोष काल में की जाती है, इसलिए उदया तिथि देखते हुए ऐसे में इस साल महाशिवरात्रि का व्रत 8 मार्च 2024 को रखा जाएगा। 8 मार्च को महाशिवरात्रि के दिन शिव जी की पूजा का समय शाम के समय छः बजकर पच्चीस मिनट से नौ बजकर अट्ठाईस मिनट तक है। तक 9 मार्च 2024 को व्रत का पारण का शुभ मुहूर्त है सुबह छः बजकर सैंतीस मिनट से दोपहर के तीन बजकर अट्ठाईस मिनट तक 9 मार्च को पारण किया जाएगा इस मुहूर्त में। ये तो क्लियर हो गया मुहूर्त वाली बात। अब चलिए जानते हैं कि व्रत की विधि क्या है, क्या उपाय करना चाहिए मनोकामना पूर्ति के लिए। आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। तो सभी महिलाएं जो हैं शिवरात्रि के एक दिन पहले ही अपने बाल धोकर स्नान कर लें और लहसुन, प्याज और मांस मदिरा का सेवन ना करें। घर में भी आप लोग ये सब चीज़ें ना बनने दें। उसके बाद महाशिवरात्रि के दिन आप चाहें तो सुबह में भी पूजा कर सकते हैं, लेकिन प्रदोष काल में पूजा का विधान है। तो जो मुहूर्त है उसी मुहूर्त में शाम के समय में आप अपने समर्थ अनुसार भगवान भोलेनाथ की पूजा पाठ करें। आप चाहें तो मंदिर भी जा सकते हैं या मंदिर जाना नहीं चाहते हैं तो घर पर अगर शिवलिंग है तो उसकी पूजा करें।
और पूरे दिन जो है निराहार रहें। बहुत सी जगह पर निर्जला व्रत रखा जाता है और बहुत सी जगह पर फलाहार करके व्रत को रखा जाता है। तो आप लोग अपने घर का नियम देख लीजिएगा कि कैसे क्या करना है। हमारे यहाँ तो निर्जला व्रत रखा जाता है। तो आप लोग अपने यहाँ का नियम देखिएगा, जहाँ का नियम जैसा होता है वैसा ही करना पड़ता है। अब चलिए जानते हैं कि किस समस्या को दूर करने के लिए क्या उपाय करना चाहिए। तो सबसे पहली बात है कि महाशिवरात्रि के दिन अपनी किसी इच्छा को कागज़ पर लिखें। उदाहरण के तौर पर जो भी आप लिखना चाहते हैं, आपको नहीं मिल रही है तो आपको लिखना है और लिखने के बाद इसे लाल पेन से एक कागज़ पर लिखें और उस कागज़ को मोड़कर शिवरात्रि वाले दिन भगवान शिव के चरणों में रखें। उसके बाद बाहर ज़मीन में दबा दें और साथ ही उस जगह पर एक पौधा लगा दें और रोज़ाना उस पौधे में आप पानी दें। जैसे जैसे वह पौधा बड़ा होगा वैसे वैसे ही आपकी इच्छा जो है पूर्ण होती जाएगी। इसके अलावा आप दूसरा उपाय, पांच मुखी रुद्राक्ष को पानी से साफ करके सुखा लें। सूखने के बाद इसे अपने बाएं हाथ में रखें और दाएं हाथ से बंद करके अपनी सारी इच्छाएं बोल दें। साथ ही मन में सोचें कि यह मेरा एक जादुई रुद्राक्ष है जो मेरी सारी इच्छाओं को पूरा करेगा। इसके बाद इसे कहीं सुरक्षित जगह पर रख दें और दिन में एक बार जरूर देखें। ऐसा करने से भी जल्द मनोकामना पूर्ण होती है। तीसरा उपाय है कि एक काली मिर्च और सात काली तिल्ली के दाने हथेली में रखकर मन में मनोकामना अपना बोलें और शिवलिंग पर चढ़ा दें। ऐसा करने से आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। शिवरात्रि के दिन इक्कीस बेलपत्र लेकर सभी पर चंदन से ओम नमः शिवाय लिखकर शिवलिंग पर अपनी इच्छा बोलते हुए चढ़ाएं। मान्यता है कि शिव का दही से रुद्राभिषेक करने से संपत्ति में बढ़ोतरी होती है। गन्ने के रस से अभिषेक करने से लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। सभी महिलाएं इस दिन अखंड सौभाग्य के लिए माता पार्वती को सुहाग की सामग्री जरूर चढ़ाएं और सुबह पारण करने के पहले माता पार्वती से आशीर्वाद लें, सुहाग लें। सुहाग कैसे लिया जाता है? पारण के दिन सुबह सवेरे स्नान करने के बाद भगवान शिव और माता पार्वती की उसी प्रकार से पूजन करें। अपने समर्थ अनुसार माता पार्वती को सिंदूर लगाएं और वही सिंदूर फिर अपने मांग में लगाएं। ऐसा करने से अखंड सौभाग्य का वरदान मिलता है। ये जानते हैं कि इस दिन हमें कौन सी गलतियां नहीं करनी चाहिए। तो इस दिन भूल कर भी आप लोग अपशब्द बातें अपने मुख से ना निकालें, अपने से बड़ों का अपमान ना करें और ऐसी वाणी ना बोलें जिससे कि किसी का दिल दुख जाए, किसी को चोट पहुंच जाए। ऐसा करने से हमारा व्रत जो है खंडित हो जाता है।
आप लोग इस दिन जितना हो सके उतना अपने परिवार में खुशहाली बना करके रहें। कोई भी व्रत हो उस दिन हमें भूल कर भी कोई गलती नहीं करना चाहिए जिससे कि हमारा व्रत खंडित हो जाए। किसी की बातें, किसी की चर्चा, किसी की चुगली, किसी के घर आना जाना, ऐसा नहीं करना चाहिए व्रत के दिन। तो उम्मीद करती हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय भोलेनाथ जरूर लिखिएगा इनकी कृपा पाने के लिए। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।